Flutter widgets को समझने के लिए एक बेस्ट एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, ठीक है। सपोज आपको एक व्हाट्सअप के जैसा एक ऐप डिज़ाइन करना है। जब आप ये ऐप डिज़ाइन करेंगे तो आपको एक क्वेश्चन ज़रूर आएगा कि यार ये जो प्रोफाइल इमेज हम ऐड करते हैं इसको कैसे ऐड करेंगे, वहाँ पे जो कॉन्टैक्ट नेम हम ऐड करते हैं उसको कैसे ऐड करते हैं, उसके नीचे हमें एक टेक्स्ट ऐड करना है, जैसे वहाँ पे लास्ट सीन दिखना चाहिए तो वो कैसे ऐड होगा, मल्टीपल कॉन्टैक्ट्स जो हम देखते हैं ऐप में ये सारी चीज़ें कैसे ऐड होती है। इन सभी चीज़ों को डिज़ाइन करने के लिए ही मोबाइल ऐप्स में Flutter widgets का यूज़ किया जाता है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल ये जो इमेज आप देखते हैं ना व्हाट्सअप ऐप में, इसको हम बोलते हैं इमेज विजेट। जो नेम हम देखते हैं इसको हम बोलते हैं टेक्स्ट विजेट। उसके नीचे जो लास्ट सीन का एक लेबल है उसको हम बोलते हैं टेक्स्ट विजेट। और एक के नीचे एक जो कॉन्टैक्ट एडेड है इन सबको हम एक लिस्ट व्यू में ऐड करते हैं, उसको हम बोलते हैं list view widget. I hope कि आपको एक बेसिक क्लैरिटी आ रही होगी कि किस तरीके से विजेट्स को यूज़ किया जाता है, ठीक है। अब ऐसे बहुत सारे विजेट्स अवेलेबल है। फॉर एग्जांपल कि आप व्हाट्सएप ऐप में स्टेटस का एक टैब देख सकते हैं, उसमें एक कॉल्स का टैब रहता है, एक ग्रुप्स का टैब रहता है, राइट, एक मैसेज का बटन रहता है नीचे। इन सब के लिए कुछ ना कुछ एक विजेट Flutter में डिज़ाइन किया हुआ है। इन सारे चीज़ों को इस वीडियो में स्टडी करेंगे और प्रैक्टिकली इस ऐप को डिज़ाइन करेंगे और देखेंगे कि किस तरीके से ये ऐप रन होता है और विजेट्स का यूज़ करके इसको कैसे डिज़ाइन करते हैं, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और मेरे वीडियो को अगर पहली बार कंज्यूम कर रहे हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब तो बनता ही है, क्योंकि कोडिंग से रिलेटेड बेस्ट वीडियोस आपको इस यूट्यूब चैनल पर मिलते हैं, तो सब्सक्राइब तो बनता ही है, ठीक है। अब गाइस देखते हैं कि कौन से कौन से ऐसे विजेट्स अवेलेबल है जो आपको पता रहने चाहिए एक मोबाइल ऐप डिज़ाइन करने के लिए। अब इन विजेट्स को स्टडी करने से पहले आपको एक बेसिक आइडिया होना ज़रूरी है कि एक स्टेटलेस विजेट और स्टेटफुल विजेट में क्या डिफरेंस है। अब एक होता है स्टेटलेस विजेट, इसको बहुत ही सिंप्लीफाइड वे में मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक ऐप है आपके सामने जिसमें राम, श्याम और घनश्याम ये तीन कॉन्टैक्ट्स एडेड हैं। अब हमें ये पता है कि इस ऐप में ये नाम कभी चेंज नहीं होंगे, ठीक है। ये जो ऐप आपको यहाँ दिख रहा है इसमें ये तीन नाम ही रहेंगे, इसमें और कोई कॉन्टैक्ट ऐड ही नहीं होगा। ये स्टैटिक ऐप है तो इसको हम बोलेंगे स्टेटलेस विजेट, क्योंकि इसमें कोई स्टेट नहीं है, ये चेंज नहीं होगा, ये एक स्टैटिक ऐप है, इसमें कुछ भी चेंज नहीं होगा, ये सेम टू सेम ऐसा का ऐसा ही रहेगा, तो इसको हम बोलेंगे स्टेटलेस विजेट। वही अगर हम स्टेटफुल विजेट की बात करते हैं तो उसमें क्या होता है, आप देखेंगे ऊपर एक ऐड यूज़र का बटन दिया है। इसका मतलब क्या है कि इसमें और मल्टीपल कॉन्टैक्ट्स भी ऐड हो सकते हैं, क्योंकि ये डायनामिकली चेंज होगा। वहाँ पे मैं अगर न्यू यूज़र ऐड करूँगा तो इस लिस्ट में वो कॉन्टैक्ट भी ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो ये होता है बेसिक डिफरेंस एक स्टेटलेस और एक स्टेटफुल विजेट के बीच में। इन दो कैटेगरीज में ही आपको कोई भी ऐप डिज़ाइन करना रहता है, राइट। या तो आप एक स्टैटिक ऐप डिज़ाइन करेंगे जिसमें लिस्ट डिफाइंड है, फॉर एग्जांपल एक ग्रॉसरी ऐप है, ठीक है, उसमें आपको जो भी आपकी ग्रॉसरी है, जो भी सब्जियां आपको ऐप में डालनी है वो ऐप में आपने डाल के रख दी है, अब उसको आप चेंज नहीं करेंगे, उस केस में आपको स्टेटलेस विजेट काम आएगा। वहीं आपके सामने जैसे फेसबुक जैसा ऐप है, इंस्टाग्राम रील्स जैसा ऐप है जिसमें मल्टीपल रील्स रोज़ ऐड होते रहते हैं, उस केस में आपको स्टेटफुल विजेट करना है क्योंकि उसमें डायनामिक होगा, सब चेंज होते रहेगा। अब देखते हैं कि टेक्स्ट विजेट को कैसे डिज़ाइन किया जाता है। उसमें टेक्स्ट विजेट तो जैसे आपको समझ गया कि व्हाट्सअप में जैसे वहाँ पे कॉन्टैक्ट का नेम रहता है उसको हम बोलते हैं टेक्स्ट विजेट, राइट। कभी भी आपको मोबाइल ऐप्स में टेक्स्ट ऐड करना है तो आपको टेक्स्ट विजेट की ज़रूरत पड़ेगी। तो टेक्स्ट विजेट को डिज़ाइन करने के लिए ये कोड यूज़ किया जाता है, जिसमें आप देख सकते हैं कि एक टेक्स्ट है जिसमें मैंने हेलो वर्ल्ड उस टेक्स्ट को असाइन किया है, ठीक है। और वहाँ पे स्टाइलिंग मैंने दी है कि उसका फॉन्ट साइज़ थोड़ा बोल्ड होना चाहिए, उसमें अंडरलाइन करना है, अलाइनमेंट्स, वो सब चीज़ें उस स्टाइलिंग पार्ट में होती है। तो इसको हम प्रैक्टिकली देखेंगे कैसे बनाते हैं। बस अभी हम एक बेसिक सिंटैक्स देख लेते हैं विजेट्स का कि कैसे वो दिखते हैं, मतलब कोड उसका कैसे दिखता है, राइट। इसके बाद आता है इमेज विजेट। इमेज विजेट को ऐड करने के लिए आपको image.asset use करना पड़ता है, राइट। एसेट में बस आप इमेज का नाम नेम दे दीजिए, वो इमेज वहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगी। ये होता है image widget. List view widget, जैसे कि मैंने बताया था व्हाट्सअप में मल्टीपल कॉन्टैक्ट्स जो रहते हैं वो एक लिस्ट में एडेड है। ऐसे ही आपको कभी भी लिस्ट क्रिएट करनी है मोबाइल ऐप में तो उस केस में आपको लिस्ट व्यू विजेट यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। उसका कोड है, जैसे कि आप देख सकते हैं लिस्ट व्यू में एक चिल्ड्रन है, उस चिल्ड्रन के अंदर हमने सारे जो भी हमें लिस्ट में चाहिए वो ऐड की है, ठीक है। जैसे यहाँ पे आइटम 1 है, आइटम 2, आइटम 3, ऐसे कितने भी आइटम्स आप ऐड कर सकते हैं। अब ये डायनामिक है तो ये किसी API के थ्रू आएंगे, मतलब कोई API हम कॉल करेंगे जहाँ पे ये सब डेटा स्टोर्ड है, वहाँ से हम इसको कॉल करके यहाँ पे डिस्प्ले कर सकते हैं। तो उसके लिए लिस्ट व्यू बिल्डर और ये सब चीज़ें रहती है। तो ये धीरे धीरे हम एक्सपैंड करेंगे कॉन्सेप्ट्स को। बस अभी आपको एक इंट्रोडक्शन मुझे देना है कि Flutter विजेट्स कैसे दिखते हैं, कौन से कौन से रहते हैं, उसको कैसे यूज़ करते हैं, ये सब चीज़ों में आपका एक्सपीरियंस बढ़ जाएगा। फिर धीरे धीरे हम एडवांस चीज़ों की तरफ बढ़ते जाएंगे, ठीक है। एक होता है स्कैफोल्ड विजेट। स्कैफोल्ड विजेट मतलब क्या, जब कोई भी ऐप आप ओपन करते हैं तो टॉप में आपको एक नेविगेशन बार दिखता है, राइट। उसमें एक बैक बटन रहता है, ऐप का नेम रहता है या फिर उस पेज का नेम रहता है। तो उस केस में आप स्कैफोल्ड विजेट यूज़ करते हैं, ठीक है। एक स्कैफोल्ड है, उस स्कैफोल्ड के अंदर एक ऐप बार मैंने ऐड किया है जो हेडर में ऐसे दिखता है, वहाँ पे बैक और उसका ऐप का नेम और उसमें बॉडी दी है टेक्स्ट हेलो वर्ल्ड। तो बीच में एक सेंटर में एक हेलो वर्ल्ड वहाँ पे दिखेगा। तो आप देख सकते हैं मैंने सेंटर विजेट भी यहाँ पे यूज़ किया है। तो आप चीज़ों को अगर बारीकी से देखेंगे ना तो हर चीज़ इसमें एक विजेट नाम से डिज़ाइन की हुई है। तो सेंटर विजेट के अंदर मैंने टेक्स्ट ऐड किया तो वहाँ पर वो टेक्स्ट को सेंटर में ऐड करेगा, राइट। फिर होता है कंटेनर विजेट। अब ये जो कंटेनर विजेट है इसको हम एक बॉक्स की तरह देख सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपको HTML में पता है तो वहाँ पे डिव यूज़ करते हैं, डिव टैग एक बॉक्स बनाने के लिए। वैसे ही यहाँ पे एक कंटेनर विजेट रहता है। तो कंटेनर विजेट में आप हाइट, उसकी विड्थ, उसका बैकग्राउंड कलर जो भी आपको सेट करना है आप कर सकते हैं। इसमें इस कंटेनर में, इस बॉक्स में आप मल्टीपल चीज़ें ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक बॉक्स है, उस बॉक्स के अंदर आपको एक इमेज ऐड करना है, उसमें टेक्स्ट और उसमें एक सब टेक्स्ट ऐड करना है। तो उस केस में आपको कंटेनर विजेट की ज़रूरत पड़ती है। जैसे आप यहाँ पे एक एग्जांपल देख सकते हैं, जो लाइट येलो कलर का एक बॉक्स है उसके अंदर मल्टीपल चीज़ें मैंने ऐड की हुई है। तो इन सब चीज़ों को ही बोला जाता है कंटेनर विजेट। कंटेनर विजेट के अंदर मैंने एक इमेज ऐड की है और एक टेक्स्ट और एक सब टेक्स्ट ऐड की हुई है, ठीक है। ऐसे लिस्ट व्यू में मैंने मल्टीपल कंटेनर्स बनाए हैं। एक लिस्ट व्यू में जिसमें मल्टीपल चीज़ें दिखती है, उसमें एक कंटेनर में पहले राम, फिर दूसरे कंटेनर में श्याम, फिर तीसरे में घनश्याम, ऐसे लिस्ट व्यू में कंटेनर्स एडेड है। फिर आता है एलिवेटेड बटन विजेट। अब बटन्स तो कॉमन चीज़ है, कोई भी ऐप में, कोई भी मोबाइल ऐप में या फिर वेब ऐप में आप देख सकते हैं कि बटन्स का इंपॉर्टेंस क्या होता है। जैसे buy now, add to cart, ये बटन्स को ऐड करने के लिए एलिवेटेड बटन विजेट है जिसका यूज़ करके आप बटन्स को क्रिएट कर सकते हैं। इसमें बटन विजेट भी अवेलेबल है, पर एलिवेटेड बटन विजेट में एनिमेशंस और मटेरियल डिज़ाइन जो रहता है, यानी उसमें कुछ इफेक्ट्स उसमें ऑलरेडी प्री डिफाइंड रहते हैं, तो वो बेस्ट माना जाता है। तो एलिवेटेड बटन को ऐड करने के लिए आप एलिवेटेड बटन और उसमें जो भी आपको एक्शन देना है बटन क्लिक पे, तो वो आप ऐड कर सकते हैं ऑन प्रेस्ड इवेंट पे। चाइल्ड में आप उस बटन का नेम भी दे सकते हैं, राइट। फिर आता है रो विजेट। अब रो विजेट क्या होता है, जो व्हाट्सअप का जो एग्जाम्पल था ना, उसी एग्जाम्पल को कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। उसमें एक इमेज था और एक नेम था और एक सब टेक्स्ट था, ठीक है। अब ये जो हमने डिज़ाइन किए थे ना, इमेज और राम के नीचे लास्ट सीन, इसको है ना मैं ऐसे डिवाइड कर दूंगा। जब भी मैं मोबाइल ऐप डिज़ाइन करता हूँ तो उसमें एक कंटेनर है, उस कंटेनर के अंदर एक रो है, ठीक है। उस रो में दो आइटम्स है, एक है इमेज और एक है दूसरा कॉलम विजेट। उस कॉलम विजेट के अंदर दो चीज़ें एडेड है, एक है नेम, जो कॉन्टैक्ट का नेम है, उसके नीचे लास्ट सीन। तो ये दो आइटम कॉलम में एडेड है और दो आइटम रो में एडेड है। जैसे इमेज और ये एक कॉलम और इस कॉलम में दो और डिफाइंड है, इसको बोलते हैं row widget and column widget. तो कभी भी आपको दो आइटम एक रो में चाहिए तो उसके लिए रो विजेट, और मल्टीपल आइटम्स एक के नीचे एक आपको चाहिए तो उस केस में आपको कॉलम विजेट का यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। कॉलम विजेट को डिफाइन करने के लिए आपको कॉलम और उसमें चिल्ड्रन ऐड करके एक एरे वहाँ पे दिया हुआ है जिसमें आप कितने भी आइटम्स ऐड कर सकते हो। तो वो कॉलम विजेट के आइटम्स कैसे दिखेंगे, वन बाय वन ऐसे। एक होता है साइज्ड बॉक्स विजेट। सपोज आपको एक नेम आपने ऐड किया, उसके नीचे कुछ स्पेसिंग चाहिए, आपको एक एक्स्ट्रा स्पेसिंग चाहिए कि सेकेंड आइटम उससे अटैच नहीं हो जाए, तो बीच में आप स्पेस ऐड करने के लिए साइज्ड बॉक्स विजेट का यूज़ कर सकते हैं। इसमें आप बस हाइट दे देंगे तो उतनी वो स्पेस वहाँ पे ऐड कर देगा। जैसे मैंने एक टेक्स्ट ऐड किया, उसके भी नीचे एक साइज्ड बॉक्स ऐड किया 5 का, उसको हाइट मैंने 5 दे दी, वहाँ पे 5 पिक्सल की एक स्पेस आ जाएगी। उसके नीचे मैं एक पैराग्राफ ऐड करूँगा, उसके नीचे एक साइज बॉक्स, तो ऐसे वो स्पेसिंग वहाँ पे डिफाइन कर देता है। और एक होता है पैडिंग विजेट। अब आपको पैडिंग के बारे में तो पता ही होगा कि चारों साइड से अगर मुझे स्पेस देना है एक बॉक्स को तो उस केस में हम पैडिंग विजेट यूज़ करते हैं। उसमें आप एज इंसेट्स डॉट ऑल दे देंगे तो वो चारों साइड से वो स्पेसिंग ऐड कर देता है। वैसे आप लेफ्ट टॉप राइट बॉटम भी ऐड कर सकते हैं। पैडिंग में आप चाइल्ड विजेट में जो भी आपको ऐड करना है आप ऐड कर सकते हैं। उसमें फिर लिस्ट व्यू भी हो सकता है, कंटेनर भी हो सकता है, टेक्स्ट भी हो सकता है, बटन भी। इससे हमको ये समझ में आता है कि एक विजेट के अंदर मल्टीपल विजेट्स भी ऐड हो सकते हैं। जैसे एक कंटेनर में टेक्स्ट भी ऐड हो सकता है, इमेज भी ऐड हो सकती है, उसमें बटन भी ऐड हो सकता है। अब गाइस एक ऐप बिल्ड करके ही देखते हैं कि किस तरीके से इन विजेट्स को फ्लटर ऐप में लिखा जाता है और उसको रन किया जाता है, ठीक है। तो जो अभी हमने ऐप देखे उसी को हम डिज़ाइन करते हैं फ्लटर में, ठीक है। अब गाइस देखते हैं कि ऐप को कैसे डिज़ाइन करें। तो सबसे पहले आपको लिब फोल्डर में जाना है, main.dart नाम की एक फ़ाइल रहती है, इसको ओपन करेंगे, ठीक है। सबसे पहले जो मेथड कॉल होती है यहाँ पे होती है मेन मेथड। इस मेन मेथड में आप देख सकते हैं यहाँ पे रन ऐप है, यहाँ से ही सब पूरा जो भी खेल है शुरू होता है ऐप का। फिर इसमें हमने my app एक क्लास डिज़ाइन की हुई है, मतलब ये कोड ऑलरेडी आपके पास अवेलेबल रहता है, इसको आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बस समझना है कि कहाँ से क्या कॉल हो रहा है। तो my app से हमने एक होम पेज कॉल किया। इस होम पेज में हमने एक स्टेट क्रिएट की हुई है, होम पेज स्टेट। इस होम पेज स्टेट में ये बिल्ड मेथड है, यहाँ से जो भी हम डिज़ाइन करेंगे वो सब चीज़ें आपको ऐप में दिखेगी। ये कोड मैंने अभी ऐड किया हुआ है। अब इसमें विजेट्स को कैसे यूज़ करते हैं वो चीज़ें अब हम स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। तो सबसे पहले इसको रन करता हूँ मैं। तो रन करने के लिए न्यू टर्मिनल में हम जाएंगे और यहाँ पे codzify_app लिखेंगे, ठीक है, फ्लटर रन। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि फ्लटर रन करने में आपको ये ऐप दिखेगा, ठीक है। यहाँ पे काउंटर इंक्रीमेंट होता है, इस तरीके से ऐप्स को रन किया जाता है। अब सबसे पहले मैं आपको एक टेक्स्ट विजेट ऐड करके दिखाता हूँ, ठीक है। अब देखेंगे, देखिए जो भी ये बिल्ड मेथड है इसमें सबसे पहले हम एक टेक्स्ट विजेट को ऐड करेंगे। तो टेक्स्ट विजेट में हमने देखा था कि कैसे ऐड होता है। यहाँ पे हम जो भी आपको टेक्स्ट का नेम देना है वो हम देखेंगे, वो देंगे, ठीक है। सपोज़ मैं यहाँ पे देता हूँ codzify.com, ठीक है। इस टेक्स्ट को हमको स्टाइल करना है, मैं स्टाइल में लिखूँगा टेक्स्ट स्टाइल। इसका बेस्ट पार्ट ये है कि यहाँ पे सजेशंस आपको सारे मिल जाते हैं। तो टेक्स्ट स्टाइल में यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये सारी प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे अवेलेबल है, जैसे फॉन्ट साइज़ है, लेटर स्पेसिंग, फॉन्ट वेट, इस तरीके से आप दे सकते हैं। तो मैं सपोज़ यहाँ पे फॉन्ट साइज़ देता हूँ 22, 23, ठीक है। उसके बाद में मैं यहाँ पे फॉन्ट वेट ऐड करता हूँ, जिसको मैं बोलता हूँ फॉन्ट वेट। तो आप देखेंगे कि सारे वेट्स आपके पास अवेलेबल है यहाँ पे। तो फॉन्ट वेट डॉट बोल्ड हम यूज़ करेंगे और रन करने के लिए आपको सिर्फ टर्मिनल में कर्सर लाना है और आर आपको लिखना है, ठीक है। आर मतलब रिलोड, वो हॉट रिस्टार्ट होता है, आपको कुछ भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेट मतलब आपको ऐप को बार बार रन करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आर की को कीबोर्ड पे प्रेस करके आप कोड को रिफ़्रेश कर सकते हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पे codzify.com यहाँ पे ऐड हो चुका है। अब इसको कलर हम एक कर देंगे colors.black, ठीक है। कलर्स नाम से आप कर सकते हैं। यहाँ पे आर मैं प्रेस करूँगा और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे टेक्स्ट विजेट ऐड हो गया। अब हमारा जो विजेट था वो था राम, ठीक है, और इसको अभी यहाँ पे रिफ़्रेश करेंगे, ये हो गया हमारा राम। अब इसमें हमको एक और विजेट ऐड करना था, राइट। जैसे टेक्स्ट विजेट है, इसमें हमको श्याम भी ऐड करना था, वैसे ही हमको एक घनश्याम भी ऐड करना था, राइट। पर क्या ये रन हो रहा है? तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एरर्स आपको दिख रहे होंगे। तो ये क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट आप सिर्फ एक ही नाम या फिर एक ही विजेट ऐड कर सकते हैं। अगर आपको मल्टीपल विजेट्स चाहिए, जैसे एक के नीचे एक चाहिए, तो हमारे पास है कॉलम विजेट, तो हम यूज़ करेंगे कॉलम विजेट का यहाँ पे, जिसमें मैं चिल्ड्रन का यूज़ करके यहाँ पे मैं जितने भी आइटम्स ऐड करने हैं मुझे मैं ऐड कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पे टेक्स्ट है, तो यहाँ पे टेक्स्ट ऐड करेंगे हम लोग, ठीक है। फिर मैं कॉमा दे के एक और टेक्स्ट ऐड कर दूँगा, फिर कॉमा दे के एक और टेक्स्ट, ऐसे हम कितने भी टेक्स्ट को ऐड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं रिफ़्रेश करता हूँ आर से, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मल्टीपल आइटम्स यहाँ पे ऐड हो चुके हैं। अब इसको राम श्याम कर देंगे, इसको घनश्याम कर देंगे, ठीक है, इस तरीके से। ये हो गया टेक्स्ट विजेट और कॉलम विजेट को कैसे यूज़ करते हैं। वही अगर मैं इसको कॉलम की जगह रो कर देता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ये रो में ऐड हुए, राम, श्याम और घनश्याम। तो एक लाइन में अगर आपको कोई भी आइटम्स को ऐड करना है तो आप रो यूज़ करें, कॉलम ऐड करना है तो अगर मल्टीपल आइटम्स एक के नीचे एक चाहिए तो कॉलम विजेट यूज़ कर सकते हैं। अब देखते हैं स्कैफोल्ड को कैसे यूज़ करें। जैसे मैं यहाँ पे रिटर्न लिखता हूँ, ठीक है। स्कैफोल्ड के अंदर हम लोग ऐप बार को डिज़ाइन कर सकते हैं। अब ऐप बार के अंदर हम ऐप बार ऐड करेंगे। इसमें मैं टाइटल दे देता हूँ टेक्स्ट, टेक्स्ट के अंदर हम दे देंगे ग्रुप ऐप, ठीक है। इसको मैं कलर दे देता हूँ बैकग्राउंड कलर colors.blue। ये हो गया हमारा ऐप बार डिज़ाइन, ठीक है। अब इस ऐप बार के अंदर हमें, मतलब इस स्कैफोल्ड के अंदर हम बॉडी भी ऐड कर सकते हैं, जिसमें हम लोग ये सब चीज़ें जो हमने लिखी, जैसे ये रो था, ये पूरा का पूरा रो मैं इसमें कॉपी कर देता हूँ इस तरीके से।
और स्कैफोल्ड को एक सेमीकोलन दे के हम रन करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि कितना इजी है ऐप को डिज़ाइन करना। एक स्कैफोल्ड मैंने लिया, सिर्फ एक ऐप बार डिज़ाइन किया और बॉडी के अंदर जो भी विजेट हमें डिज़ाइन करने हैं हम डिज़ाइन कर सकते हैं। तो ये हो गया ग्रुप ऐप में हमारा ये नेविगेशन बार भी ऐड हो गया, ठीक है। अब इसको रो की जगह मैं कॉलम कर ही देता हूँ। अब हमें ऐड करना है यहाँ पे एक इमेज और राम के नीचे लास्ट सीन उसका एक लेबल वहाँ पे दिखना चाहिए, ठीक है। तो वो कैसे ऐड करेंगे, तो उसके लिए मैं डिज़ाइन करूँगा एक कंटेनर। इस कंटेनर के अंदर हम लोग एक चाइल्ड डिज़ाइन करेंगे। उस चाइल्ड में हम लोग एक रो ऐड करेंगे, ठीक है। उस रो के अंदर हम लोग चिल्ड्रन ऐड करेंगे। उस चिल्ड्रन के अंदर हमें एक इमेज विजेट चाहिए, ठीक है। image.asset का यूज़ करके हम वहाँ पे एक इमेज ऐड करेंगे और एक हमें चाहिए कॉलम विजेट जिसमें एक टाइटल चाहिए, जिसमें कॉन्टैक्ट का नेम चाहिए। तो वहाँ पे मैं कॉन्टैक्ट का नेम दे देता हूँ, जैसे राम, ठीक है। कॉन्टैक्ट का नेम चाहिए और कॉलम के अंदर ही हमें एक और एक टेक्स्ट चाहिए जिसमें मुझे लिख के चाहिए कि last seen by Ram at last seen 5 minutes ago, ठीक है। इस तरीके से मैंने पूरा का पूरा एक कंटेनर यहाँ पे डिज़ाइन कर दिया। इसको रिमूव कर देता हूँ अभी। इसको रिफ़्रेश करके देखेंगे किस तरीके से दिखता है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे राम ऐड हो चुका है, लास्ट सीन भी ऐड हो चुका है, यहाँ पे इमेज है। अब इमेज को कैसे ऐड करेंगे, तो सबसे पहले यहाँ पे आप जो भी आपका फोल्डर है, प्रोजेक्ट का नाम, ये अगर आपने मिस कर दिया, अगर आपने फर्स्ट एपिसोड मिस कर दिया कि किस तरीके से हमने एनवायरनमेंट सेटअप किया था, फ्लटर को इंस्टॉल करके ये फोल्डर वगैरह हमने क्रिएट किए थे, तो आप वो एपिसोड देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में और कार्ड में भी मैंने लिंक ड्रॉप कर दिए, ठीक है। यहाँ पे आप फोल्डर का नाम, यहाँ पे न्यू फोल्डर क्रिएट करके एक इस पर सिलेक्ट करके न्यू फोल्डर क्रिएट करेंगे हम एसेट्स नाम का, ठीक है। ये मैंने ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ है, तो आपको ऐसे एसेट्स नाम का एक फ़ोल्डर क्रिएट करना है। उसमें इमेजेस नाम का एक फ़ोल्डर मैंने ऐड किया और सारी इमेजेस मैंने यहाँ ऐड की है, राम की, शाम की और घनश्याम की। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा एसेट्स, इमेजेस के अंदर मैं लिखूँगा ram.png। इसको रन करेंगे, इसमें रिलेटिव पाथ देना पड़ेगा। अब रन करते हैं इसको रिफ़्रेश करके, अब इसके विड्थ अगर आपको सेट करना है तो आप विड्थ भी सेट कर सकते हैं यहाँ पे। जैसे विड्थ मैंने 100 लिया और हाइट भी मैंने यहाँ पे 100 लिया, ठीक है। इसको रिफ़्रेश करेंगे यहाँ पे ऐसे, तो आप देख सकते हैं कि राम नाम की इमेज यहाँ पे ऐड हो चुकी है। अब ये जो टेक्स्ट है इसको थोड़ा बोल्ड हमें करना है, तो यहाँ पे आपको इसकी स्टाइलिंग चेंज करना पड़ेगा। इसमें आपको ख्याल में रखना है कि ये जो टेक्स्ट नाम का हमने ऐड किया है ना विजेट, इसके अंदर ही आपको स्टाइल ऐड करना पड़ता है। और यहाँ पे टेक्स्ट स्टाइल, ठीक है, टेक्स्ट स्टाइल, और टेक्स्ट स्टाइल में आपको जो भी ऐड करना है आप ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल फॉन्ट वेट हमें ऐड करना है तो मैं यहाँ पे फॉन्ट वेट ऐड कर दूँगा। वैसे ही फॉन्ट साइज़ अगर आपको ऐड करना है तो फॉन्ट साइज़ कोलन जो भी आपको फॉन्ट साइज़ देना है वो आप ऐड कर सकते हैं। इसको रन करके देखेंगे तो आप देख सकते हैं ये बोल्ड में आ गया, ठीक है। अब हमें ये सेंटर में नहीं चाहिए, हमें ये लेफ़्ट साइड में चाहिए, तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं कॉलम के अंदर क्रॉस एक्स अलाइनमेंट, ठीक है। तो आप देख सकते हैं वैल्यूज़ यहाँ पे cross x alignment dot start, तो यहाँ से मुझे स्टार्ट में मिलेगा। एंड में अगर लिखेंगे तो एंड में, सेंटर में तो सेंटर में। अब इसको सेव करके रन करते हैं तो हमें ये लेफ़्ट साइड में विजिबल है, ठीक है। अब ये हो गया राम का डिज़ाइन। वैसे ही हमें है ना शाम का भी डिज़ाइन चाहिए, तो शुरू कहाँ से हुआ था, इस कॉलम विजेट के अंदर। इसकी हायरार्की मैं आपको एक बार और एक्सप्लेन कर देता हूँ अच्छे से। जैसे यहाँ से सब शुरू हुआ था, ठीक है। ये जो स्कैफोल्ड है ना, इस स्कैफोल्ड से सब कुछ शुरू हुआ। इस स्कैफोल्ड में हमने एक ऐप बार डिज़ाइन किया, ठीक है। उसमें एक बॉडी है, बॉडी के अंदर सारा खेल चालू हुआ, ठीक है। फिर इसके अंदर हमने एक कॉलम बनाया। अब अगर आप ऐप का जो आर्किटेक्चर है उसको अगर आप समझेंगे तो आपको ये समझ में आएगा कि एक कॉलम विजेट है, ठीक है, उसमें तीन कॉलम्स हैं, ये 1, ये 2 और ये 3। इस कॉलम विजेट के अंदर यहाँ पे एक रो विजेट है जिसमें एक इमेज है और एक कुछ तो भी यहाँ पे है, ठीक है। तो यहाँ पे एक इमेज है और एक यहाँ पे कुछ तो है, और इस कुछ तो में एक टेक्स्ट है जिसमें राम नाम है और उसके नीचे एक लेबल है लास्ट सीन का, ठीक है। तो इसको हम कैसे ऐड करेंगे, तो उसके लिए हमने यूज़ किया कॉलम विजेट। तो हम ये कह सकते हैं कि यहाँ इस कंटेनर के अंदर, इस बॉक्स के अंदर एक इमेज है और एक कॉलम विजेट है। उस कॉलम विजेट के अंदर एक राम है और एक ये टेक्स्ट है। सिमिलरली इस सेकेंड कंटेनर के अंदर यहाँ पर एक इमेज है और एक कॉलम विजेट है, उस कॉलम विजेट के अंदर एक नाम है और एक लास्ट सीन है। वैसे ही तीसरा, और ये जो तीनों कंटेनर है ये एक कॉलम विजेट में एडेड है, ठीक है। और यहाँ पे टॉप में एक ऐप बार है। वही चीज़ हमने यहाँ पे डिज़ाइन की है। तो सबसे पहले मैंने एक कॉलम विजेट लिया जिसमें मैंने तीन कंटेनर ऐड किए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक कंटेनर डिज़ाइन किया हुआ है। उस कंटेनर के अंदर मैंने चाइल्ड में एक रो ऐड की, एक रो ऐड की जिसमें एक इमेज मैंने ऐड की चिल्ड्रन में और एक कॉलम विजेट ऐड किया। अब इस कॉलम विजेट में हमें और चिल्ड्रन चाहिए जिसमें एक टेक्स्ट है और एक दूसरी भी टेक्स्ट है, ये देख सकते हैं आप, एक ये टेक्स्ट है और एक ये दूसरी भी टेक्स्ट है। तो ये हमारा एक कंटेनर डिज़ाइन हुआ। अब हमें ऐसे और तीन और दो कंटेनर लगेंगे, राइट। तो मैं इस कंटेनर को यहाँ से कॉपी करूँगा। यहाँ पे ये कमेंट्स है ना बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ लिख के आ जाते हैं, तो आपको ब्रैकेट्स को फाइंड करने में बहुत ईजी हो जाएगा। सिर्फ आपको इस कंटेनर के नीचे और कंटेनर चाहिए तो आप यहाँ पे कॉपी कर देंगे। वैसे ही एक और चाहिए तो मैं यहाँ पे एक राम हो गया, एक श्याम हम बनाएंगे और एक घनश्याम हम करेंगे, ठीक है, इस तरीके से। और यहाँ पे नेम्स हम चेंज करेंगे, श्याम और यहाँ पे घनश्याम, ऐसे। तो आप देख सकते हैं कि इंट्रो सेशन में हमने जो ऐप देखे थे वो इस तरीके से हम विजेट्स की मदद से यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें सपोज़ आपको राम और लास्ट सीन के बीच में कोई स्पेस चाहिए तो उसके लिए आपको जैसे राम और ये लास्ट सीन के बीच में अगर आपको स्पेस चाहिए तो आप यहाँ पे साइज्ड बॉक्स का यूज़ करके हाइट एक यूज़ करके यहाँ पे 10 दे देंगे। तो ये हम शाम में ऐड कर रहे हैं, ठीक है। इसको आप देख सकते हैं, इसको कॉमा यहाँ देना होगा। ऐप के डिज़ाइन के ऊपर आप जो भी आपको स्पेसिंग देना है आप दे सकते हैं, ठीक है। इसको मैं 10 ही कर देता हूँ ऐसे। तो ये होता है साइज्ड बॉक्स का विजेट। अब अगर आपको सपोज़ पैडिंग ऐड करना है तो पैडिंग के लिए आप क्या कर सकते हैं, जैसे ये कंटेनर है तो कंटेनर में मैं पैडिंग लिख के एज इंसेट्स डॉट ऑल का यूज़ करके चारों साइड से स्पेसिंग ऐड कर सकता हूँ, ठीक है। तो आप देखेंगे यहाँ पे कुछ तो एक स्पेस ऐड हुई। वैसे ही आप हर कंटेनर में ऐड करेंगे तो वो ऐड हो जाता है। यहाँ पर भी ऐड कर देते हैं, घनश्याम में ऐड नहीं हुआ, यहाँ पे ऐड करेंगे, देखेंगे। देखिए आप थोड़ी सी पैडिंग चारों साइड से ऐड हो चुकी है। इस तरीके से आप column widget, row widget, text widget, padding का विजेट, इमेज एसेट, इमेज विजेट, ये सारी चीज़ों को यूज़ करके एक ऐप को डिज़ाइन कर सकते हैं। इसको और अच्छी तरीके से सीखने के लिए आपको ये ऐप मेरे साथ डिज़ाइन करते जाना होगा। इसी को ही हम एक्सपांड करेंगे। यहाँ पे एक बटन ऐड करेंगे, इस पर क्लिक करने पे इसकी प्रोफाइल पूरी ओपन हो जाएगी। उसमें हम डिटेल्स ऐड करेंगे, उसका एजुकेशन, एक टेक्स्ट फील्ड और डायनामिकली चीज़ों को चेंज करने का कोशिश करेंगे।
तो ये सारी चीज़ें हम नेक्स्ट एपिसोड में कवर करने वाले हैं। तो इस सीरीज़ को कंटिन्यूसली फॉलो करें और प्रैक्टिस करते जाएं साथ साथ कि विजेट्स को कैसे क्रिएट किया जाता है। I hope कि आपको Flutter widgets के बारे में बेटर अंडरस्टैंडिंग आ गया होगा कि किस तरीके से ऐप्स को डिज़ाइन हम करते हैं, ठीक है। Flutter tutorial की एक सीरीज़ मैं प्रिपेयर कर रहा हूँ जिसमें ये सेकंड एपिसोड है। फर्स्ट एपिसोड में हमने इंस्टॉलेशन पार्ट देखा था और इस एपिसोड में हमने Flutter widgets की मदद से एक ऐप डिज़ाइन किया। अब नेक्स्ट एपिसोड में हम देखेंगे कि नेविगेशन कैसे किया जाता है, मतलब उस वहाँ पे एक राम का जो एक बॉक्स बन गया उस पर क्लिक करने पे मुझे उसकी प्रोफाइल वगैरह देखना है, तो वो कैसे होता है, वो सब चीज़ें हम नेक्स्ट एपिसोड में देखने वाले हैं, ठीक है। वीडियो में कॉन्सेप्ट अगर आपके क्लियर हो रहे हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो बनता ही है। एंड गाइस आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching, see you in the next episode.